हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे एक जिला एक उत्पाद के बारे में उत्तर प्रदेश स्पेशल के video में। तो हम थोड़ा सा जान लेते हैं, जितने भी ज़िले हैं सभी के बारे में जानेंगे कि किस ज़िले में किस उत्पाद की जो है वो विशेषता है। तो अभी हम इसको पढ़ेंगे, लेकिन पहले हम जान लेते हैं कि एक जिला एक उत्पाद योजना शुरू क्यों की गई। तो ये देखिए कब शुरू की गई। प्रदेश में सूक्ष्म, मध्यम एवं लघु उद्योगों तथा स्वरोजगार को बढ़ावा के उद्देश्य से 24 जनवरी 2018 को उत्तर प्रदेश दिवस पे, अच्छा देखिए अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और इम्पोर्टेंट बनता है कि उत्तर प्रदेश दिवस कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 24 जनवरी को। ये आप ध्यान में रखेंगे क्योंकि ऐसे ऐसे क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकते हैं। फिर अगला है के अवसर पर अवध शिल्प ग्राम में एक जिला एक उत्पाद योजना को न केवल शुरू किया गया बल्कि प्रत्येक जिले की उसकी विशिष्ट उत्पाद की एक एक दुकान भी लगाई गई। तो एक जिला एक उत्पाद योजना कहाँ पे शुरू की गई? अवध शिल्प से, और वहाँ पे हर जिले की एक एक दुकान भी लगाई गई। अगला है, ऐसा माना जा रहा है कि इस योजना की तरफ जहाँ प्रदेश का आर्थिक विकास होगा वहीं दूसरी तरफ प्रतिवर्ष लगभग पाँच लाख नए रोजगार सृजित होंगे। अब देखिए इसका मतलब क्या है। इसका मतलब ये है कि जैसे ही अगर आपको बताया जाएगा कि आपको ये काम करना है तो उस जब कोई चीज़ें शुरू होती हैं तो उसमें बहुत सारी मैन पावर की ज़रूरत पड़ती है। जब मैन पावर की ज़रूरत पड़ती है, लेबर की ज़रूरत पड़ती है, तो वहाँ पे रोज़गारों का सृजन होता है। चलिए अगले लाइन पे आते हैं। इसका वित्त पोषण केंद्र, इसका वित्त पोषण केंद्र व राज्य सरकार की विभिन्न योजनाओं से किया जाएगा और इसे राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय बाज़ारों में लोकप्रिय बनाने हेतु लोगों का भी विकास किया जाएगा। ठीक है, तो इसे हमें कहाँ तक ले जाना है? अंतर्राष्ट्रीय स्तर तक ले जाना है। अगला पॉइंट है, प्रत्येक जिले के खास उत्पाद को एक ब्रांड के रूप में स्थापित करने के लिए प्रदेश की व्यापारिक संस्थाओं द्वारा मेलों व प्रदर्शनियों में विशेष व्यवस्था की जाएगी। तो जैसे ही आपके यहाँ पे कोई त्यौहार लगता है या मेला लगता है तो वहाँ पे भी ऐसी दुकानें लगाई जाएंगी जिससे लोगों के बारे में जानकारी हो। अगला है, अब देखिए यहाँ से शुरू होता है हमारा कि किस किस ज़िले में कौन-कौन से उत्पाद आपके ज़रूरी हैं या कौन-कौन सा उत्पाद वहाँ का फेमस है। ठीक है, जैसे कि हमने पढ़ा था टॉपिक एक ज़िला एक उत्पाद, तो एक ज़िले में वो कौन सा उत्पाद है जो सबसे ज़्यादा फेमस होगा या जिसको बनाने के लिए लोग आगे आ रहे हैं। तो पहला है अमरोहा। तो अमरोहा में क्या बनाया जाता है, यहाँ का उत्पाद क्या है? ढोलक। अमेठी का क्या है? मूंज उत्पाद। अलीगढ़ में आप सभी को पता है अलीगढ़ में ताला बनाया जाता है, ये वहीं का उत्पाद है। आप अच्छा देखिए एक चीज़ और है, आपसे पेपर में ये सब पूछ लिया जाता है कभी-कभी। पिछली बार एक बार पेपर में आया था कि सिद्धार्थ नगर, ठीक है, सिद्धार्थ नगर जहाँ पे जो लुम्बिनी के पास है, जहाँ पे गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, तो वहाँ का एक उत्पाद आपसे पूछा गया था एक जिला एक उत्पाद के बारे में। तो वहाँ का जो है वो है काला नमक। तो काला नमक क्या है? कोई नमक नहीं है, ये चावल की एक किस्म है, ठीक है। चलिए तो video को शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या क्या है चीज़ें, और अभी हम आगे सब कुछ पढ़ेंगे। तो अलीगढ़ में क्या फेमस है? ताला। अंबेडकर नगर में हम क्या बनाएंगे? यहाँ का उत्पाद क्या है? वस्त्र उत्पाद। अगला है आगरा। आगरा में हम क्या करते हैं? चमड़े का उत्पाद बनाते हैं। फिर आता है आजमगढ़। तो आजमगढ़ में हम क्या उत्पाद है यहाँ का? काली मिट्टी कलाकृति, यानी कि काली मिट्टी से जो भी चीज़ें बनाई जाएंगी वो आजमगढ़ में उत्पाद के रूप में है। उसके बाद है इटावा। इटावा में हम क्या करेंगे? वस्त्र उत्पाद, ठीक है, यहाँ पे वस्त्र बनाए जाते हैं। इलाहाबाद में मूंज उत्पाद। उन्नाव, अब देखिए उन्नाव आ गया। उन्नाव का क्या है? जरी या जरदोजी। तो जरी का काम कहाँ पे होता है? उन्नाव में होता है। फिर आते हैं हम अपने अगले, हम सभी पचहत्तर जिलों के बारे में पढ़ेंगे। ये देखिए क्वेश्चन नंबर टेन पे क्या है? एटा। एटा में क्या बनाई जाती हैं? घुंघरू और घंटी। औरैया में क्या बनाया जाता है? दूध प्रसंस्करण यानी कि घी। देखिए दूध प्रसंस्करण का मतलब क्या होता है कि दूध से जो जो भी उत्पाद बनते हैं उन्हें हम कहते हैं दूध प्रसंस्करण। कन्नौज इत्र यानी कि यहाँ पे परफ्यूम्स बनाए जाते हैं, ये यहीं का उत्पाद है। कानपुर नगर चमड़ा, कानपुर देहात जस्ता के बर्तन बनाए जाते हैं। अगला है कासगंज। कासगंज में जरी जरदोजी का काम होता है। कुशीनगर केला रेशा उत्पाद, यहाँ पे केला रेशा के उत्पाद बनाए जाते हैं। कौशाम्बी खाद्य प्रसंस्करण, तो यहाँ पे जो कौशाम्बी में खाद्य प्रसंस्करण होता है वो किसका होता है? केले का होता है। अभी आपने औरैया में पढ़ा, वहाँ पे दूध का होता है। गाजियाबाद में यांत्रिक उत्पाद यानी कि मशीनरी जो भी होती हैं। गाजीपुर जूट वाले हैंगिंग्स यानी कि जो जूट के बैग होते हैं, कैरी बैग्स होते हैं, ये सब कहाँ पे बनाए जाते हैं? गाजीपुर में। अगला है गोरखपुर मिट्टी के बर्तन टेराकोटा। अब देखिए अभी टेराकोटा को जीआई टैग भी मिला था और ये क्वेश्चन पेपर में आने की प्रबल संभावना है और आ भी सकता है। फिर है गोंडा। तो गोंडा में क्या है? खाद्य प्रसंस्करण, लेकिन यहाँ पे खाद्य प्रसंस्करण किसका है? दाल का, यानी कि दाल के उत्पाद की जो भी चीज़ें बनाई जाती हैं। फिर आता है गौतम बुद्ध नगर। तो गौतम बुद्ध नगर क्या है? सिले सिलाए वस्त्र यानी कि रेडीमेड कपड़ों का यहाँ पे उत्पाद है। अगला है चित्रकूट। तो चित्रकूट में क्या होता है? चित्रकूट आपका जो यहाँ का उत्पाद है, एक जिला एक उत्पाद के बारे में, लकड़ी के खिलौने। फिर है चंदौली। चंदौली में क्या है? जर जरदोजी। क्या है? जर जरदोजी।
जरी जरदोजी, ठीक है। जालौन में, जालौन में हस्त निर्मित कागज़, तो हाथों से जो कागज़ बनाए जाते हैं वो कहाँ का फेमस है? जालौन का। फिर है जौनपुर, तो जौनपुर में ऊनी दरी बनाई जाती है। और जौनपुर में एक मस्जिद है जो बार बार पेपर में पूछी जाती है, अंटाला मस्जिद, ये पेपर में मैक्सिमम टाइम आती है। झांसी, तो झांसी में क्या बनाए जाते हैं? यहाँ पे बनाए जाते हैं सॉफ्ट खिलौने। देवरिया, तो देवरिया में क्या बनाए जाते हैं? सजावटी उत्पाद। पीलीभीत का उत्पाद क्या है? बांसुरी। प्रतापगढ़ का क्या है? खाद्य प्रसंस्करण आंवला, ठीक है। तो आंवला आपको पता है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रतापगढ़ में होता है। अगला है थर्टी वन फतेहपुर, फतेहपुर में बेडशीट का काम होता है। फर्रुखाबाद, फर्रुखाबाद में ब्लॉक प्रिंटिंग का काम होता है। और फिरोजाबाद, फिरोजाबाद में आप सभी लोग जानते हैं कि कांच की चूड़ियों के लिए बहुत ही फेमस है, तो यहाँ पे जो कांच के उत्पाद होते हैं ये बनाए जाते हैं। अगला है फैजाबाद, तो फैजाबाद में गुड़, ठीक है। अगला है थर्टी फाइव नंबर बदायूं में क्या है? जरी दर जरदोजी का काम। और बरेली में भी सेम है, जरी जरदोजी का काम। बलरामपुर में क्या है? खाद्य प्रसंस्करण किसका है? दाल का। बलिया में क्या बनाया जाता है आपका? बिंदी बनाई जाती है। उसके बाद है बस्ती, तो बस्ती का क्या फेमस है, क्या उत्पाद है? यह है काष्ठ शिल्प, ठीक है, यानी कि जो लकड़ी पे शिल्पकारी होती है इसके लिए बस्ती का उत्पाद फेमस है। अगला है बहराइच, बहराइच में क्या है? गेहूं डंठल की कलाकृतियाँ, बागपत घरेलू सजावटी सामान, बाराबंकी हथकरघा उद्योग, बाराबंकी में सजर पत्थर शिल्प, ठीक है, तो यहाँ पत्थरों पे शिल्प बनाए जाते हैं। बिजनौर में भी बस्ती के ही जैसा है काष्ठ शिल्प। अगला आता है आपके सामने बुलंदशहर, तो बुलंदशहर में कौन सा काम होता है? चीनी मिट्टी के बर्तन का। फिर मऊ है, मऊ में वस्त्र उत्पाद। और मथुरा आपका आता है स्वच्छता संबंधी उपकरण, तो जो भी स्वच्छता संबंधी उपकरण बनाए जाते हैं वो कहाँ पे बनाए जाते हैं? मथुरा में। फिर आता है महाराजगंज, तो महाराजगंज में क्या उत्पाद है यहाँ का? फर्नीचर यानी कि लकड़ी के सामान बनाए जाते हैं। फिर आता है महोबा, महोबा में गौरा पत्थर पे होती है जो, जिसे हम शिल्पकारी कहते हैं, वो यहाँ पे किया जाता है। फिर हम आ गए आगे, जैसे मिर्जापुर, तो मिर्जापुर में क्या बनाई जाती है? कालीन बनाई जाती है। और आपने कालीन भैया का नाम भी सुना होगा मिर्जापुर टू में, जो वेब सीरीज़ है एक अमेजन प्राइम वीडियो की। फिर है मुजफ्फरनगर, मुजफ्फरनगर में गुड़ बनाया जाता है। मुरादाबाद धातु शिल्प, मेरठ खेल के सामान। देखिए ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है कि खेल के सामान कहाँ बनाए जाते हैं, ये अलग से क्वेश्चन भी आता है, तो मेरठ में। मैनपुरी में तारकशी कला, रामपुर में पैच वर्क और रायबरेली में आपका क्या होता है? काष्ठ शिल्प। उसके बाद है लखनऊ में चिकनकारी और जरी दरजोरी। चिकनकारी या चिकन का कुर्ता भी आपको पता होगा कि लखनऊ में मिलता है और यहाँ का बहुत ही फेमस है। लखीमपुर खीरी जनजातीय शिल्प, ठीक है। और सबसे ज़्यादा जनजाति कहाँ पे रहती है आपकी, कौन सी है? थारू, लेकिन अब भील हो गई है। अगला है ललितपुर। ललितपुर में क्या बनाया जाता है? जरी सिल्क यानी कि साड़ियाँ बनाई जाती हैं सिल्क की। वाराणसी में, सॉरी वाराणसी में रेशम उत्पाद आपके बनाए जाते हैं। फिर है शामली रिम एवं धुरा, ठीक है, एक्सल बनाए जाते हैं। जैसे आपकी साइकिल की जो एक्सल होती है, मोटरसाइकिल की एक्सल होती है, तो जो भी जो भी होती है जिसके ऊपर पहिया घूमता है उसे हम एक्सल बोलते हैं। फिर आता है शाहजहाँपुर। शाहजहाँपुर में आपका जरी जरदोजी का काम होता है। श्रावस्ती जनजातीय शिल्प। उसके बाद संभल। देखिए जनजातीय शिल्प का मतलब क्या होता है, जो शेड्यूल ट्राई शेड्यूल कास्ट के लोग होते हैं, ठीक है, वो लोग जो शिल्पकारी करते हैं उन्हीं को हम कहते हैं जनजातीय शिल्प। संभल में क्या है? सींग एवं अस्थि उत्पाद। सहारनपुर काष्ठ शिल्प। देखिए एक क्वेश्चन आपसे सहारनपुर में ये पूछा जाता है कि लकड़ी पे नक्काशी के लिए कौन सा शहर मशहूर है, तो वह है सहारनपुर, ये आप ध्यान में रखेंगे। अगला है सिद्धार्थनगर। तो मैंने बताया था सिद्धार्थनगर काला नमक, तो काला नमक कोई नमक नहीं है, ये चावल की एक किस्म है। सीतापुर दरी का काम होता है। सुल्तानपुर मूंज उत्पाद। और सोनभद्र में क्या होता है? कालीन के उत्पाद, कालीन बनाई जाती है। फिर अगला है संत रविदास नगर, संत कबीर नगर पीतल के बर्तन और संत रविदास नगर यहाँ पे कालीन बनाई जाती है। फिर है हमीरपुर, हमीरपुर में जूती बनाई जाती है। हरदोई आपका हथकरघा उद्योग के लिए फेमस है। और उसके बाद आता है हाथरस। तो हाथरस में क्या है? हींग प्रसंस्करण। तो हींग का प्रसंस्करण कहाँ पे होता है? हाथरस में। और इसके बाद आता है हापुड़। हापुड़ में क्या घरेलू सजावटी सामान के लिए कौन फेमस है? हापुड़। तो दोस्त ये हो गए एक जिला एक उत्पाद के सारे के सारे पचहत्तर जिलों के मैंने आपको बता दिए। इनमें से कोई भी क्वेश्चन आपके पेपर में आ सकता है। एंड अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। एंड फाइनली वीडियो देखने के thanks for watching Sudhir tutorial.